फ्राइडे के दिन हम लोग को मॉल स्टॉक में तीन सौ नौ रुपये का क्लोजिंग देखने मिला। लगभग देखें तो स्टॉक प्रीवियसली चार पाँच वीक से हम लोग को एक रेंज में ही ट्रेड करते हुए दिख रहा है, जो कि स्टॉक का रेंज है ऊपर की तरफ तीन सौ तीस रुपये का और नीचे की तरफ स्टॉक का सपोर्ट है अराउंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ का लेवल। तो किसी ने लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक में इन्वेस्ट कर रखा है तो आप लोग का स्टॉप लॉस अराउंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ के पास होना चाहिए, क्योंकि अगर एक बार फिर से स्टॉक थ्री हंड्रेड रुपीज़ का लेवल नीचे की तरफ ब्रेक करने का ट्राई करता है तो हम लोग को नीचे की तरफ तेजी से गिरावट देखने मिल सकता है मॉल में। तो आप लोग का स्टॉप लॉस होगा अराउंड तीन सौ रुपये के पास। टारगेट के लिए ऊपर के लेवल स्टॉक में बेस्ट चीज़ है कि स्टॉक ऊपर के लेवल पे सस्टेन कर रहा है, तो एक अच्छा खासा यहाँ से हम लोग ऊपर की तरफ ब्रेकआउट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म के हिसाब से हम लोग का टारगेट हो जाएगा मॉल में जो कि रहेगा थ्री फिफ्टी से लेके फोर हंड्रेड रुपीज़ तक का, और लॉन्ग टर्म के हिसाब से इवन स्टॉक फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक का भी टारगेट दिखा सकता है, क्योंकि देखेंगे तो स्टॉक में एक हायर हाई बनना चालू हो गया है। तो यहाँ से अगर थोड़ा मोड़ा हम लोग को नीचे की तरफ गिरावट भी देखने में तो कोई फ्रेश बाइंग करना चाहता है तो आप लोग और क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस रहेगा आपका अराउंड तीन सौ रुपये के पास, क्योंकि अगर एक बार स्टॉक तीन सौ रुपये के नीचे निकलेगा तो हम लोग को लगभग नीचे की तरफ टू फिफ्टी रुपीज़ तक का भी गिरावट देखने मिल सकता है। तो टारगेट हो जाएगा हम लोग का फोर हंड्रेड से लेकर फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक का मॉल में। स्टॉप लॉस हो जाएगा अराउंड हम लोग का थ्री हंड्रेड रुपीज़ के पास। और कोई फ्रेश बाइंग करने का सोच रहा है तो आप लोग एटलीस्ट एक बार तीन सौ बीस रुपये के ब्रेकआउट के ऊपर कर सकते हैं, फिर थोड़ा मोड़ा हम लोग को नीचे की तरफ गिरावट देखने मिले तो आप लोग और क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।